रंग नहीं था या समय नहीं मिला, कागज कम थे या स्याही घट जाती, गर मोर के पैर सुंदर और गधे के सर पर सींग लग जाती। तो नाचते नाचते मोर को कभी हीन भावना ना आती, अरे सारा जग तो तेरा है क्या कमी पड़ जाती। आज हर बिगड़ी हुई चीज़ को भगवान बनाया कहते हैं, गर अच्छा वो हो जाता तो मैंने दिमाग लगाया कहते हैं। और सुन सुन कर दुनिया के ताने बस एक बात समझ में आती है कि शायद भगवान को पेंटिंग नहीं आती है। पर सोचता हूँ ये सच कैसे हो सकता है? जिसने बनाई दुनिया वो अधूरा कैसे हो सकता है? उसने पानी निकाला पर्वत से, लोग गड्ढों में ढूंढते हैं, सुगंध बनाई फूलों में, लोग रसायनों को सूंघते हैं, पर निर्मित चीज़ों की कमियां पहले ढूंढते हैं। वे कत्ल खुद करते हैं और कातिल को ढूंढते हैं। गर वो ना बनाता दुख तो सुख की पहचान ना होती, दिन इतने हसीन और रातें वीरान ना होती। उसने बनाया सूखा ताकि लोग वर्षा को पहचान सकें, उसने बनाए कांटे ताकि लोग फूल की कीमत जान सकें, पर देखती है दुनिया कांटों को, फूल नहीं पहचानती है और इस सृष्टि के रचयिता को ही अनाड़ी मानती है। पहले लोगों को भय था जंगली जानवर या शैतान से, लेकिन अब सबसे ज़्यादा आदमी डरता है इंसान से। दोस्त, मित्र, यार ये सब उसके खिलौने हैं, टूटते हैं तो टूटने दो, वैसे भी कल नए लेने हैं। मदद करने पर व्यक्ति अभिमानी हो जाता है, ज्ञान हो ना हो पर ज्ञानी हो जाता है। और ज्ञान से उसके मन में उठता है ये सवाल कि उसने मदद क्यों की, ये ज़रूर है कोई चाल। उसने बनाया शैतान ताकि लोग इंसान को पहचान सकें, इंसान को दिया दिमाग ताकि सृष्टि को जान सके। अरे उसे और इस दुनिया को ना सही, कम से कम अपने आप को पहचान सके। पर फिर भी लोगों को थोड़े में है इतना गुमान, अगर वो बना देता पूरा तो ये कहते मैं ही हूँ भगवान। इसलिए उसने हर एक चीज़ को बनाया है अधूरा, ताकि घमंड का घड़ा कभी भर ना सके पूरा। मगर काश काश उसकी ये रचना सफल हो जाती, शायद भगवान को पेंटिंग नहीं आती।